नमस्कार, INDIA NEWS VIRAL में आपका स्वागत है। कांग्रेस को अचानक EVM मशीन से बहुत डर लगने लगा है। कांग्रेस के चौरासीवें अधिवेशन में कांग्रेस ने इस बात की साफ-साफ मांग की है कि अब EVM को चुनावी प्रक्रिया से हटा दिया जाए और चुनाव वैसे ही हों जैसे पहले हुआ करते थे, यानी जाइए बूथ पे जाइए और ballot paper पे ठप्पा लगा के वापस आइए। कांग्रेस का ये डर अपनी जगह पे है, लेकिन हम आज आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं EVM और कांग्रेस के कनेक्शन के बारे में, जिन्हें सुनकर आप भी ये सोचेंगे कि आखिर जिस EVM से कांग्रेस को इतनी कामयाबी मिली और जिस EVM को कांग्रेस ने कभी इतना प्रमोट किया था, वही कांग्रेस आज EVM से इतना डरने क्यों लगी है। तो सबसे पहले सबसे इंटरेस्टिंग बात, सबसे कमाल की बात यह है कि देश में EVM का सबसे पहला इस्तेमाल तब हुआ था जब केंद्र में कांग्रेस की ही सरकार थी। जी हाँ, 1982 में केरल के एक छोटे से चुनाव में, केरल के एक विधानसभा चुनाव में महज 50 बूथ पर EVM का पहली बार इस्तेमाल किया गया था। लेकिन इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश जारी किया जिसके बाद EVM पे तत्काल प्रभाव से रोक लग गई। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बिना इस पे, अ, अ, पर्याप्त नियम बनाए आप अचानक से EVM को चुनावी प्रक्रिया में शामिल नहीं कर सकते। इसके बाद जो कुछ हुआ वो और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। इसके बाद संसद में कानून लाया गया और उसके बाद EVM को चुनावी प्रक्रिया में शामिल करने के लिए कानूनी तौर पर मंजूरी दिलाई गई। सबसे कमाल की बात यह है कि जिस वक्त संसद में इसे मंजूरी दिलाई गई उस वक्त भारत के प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी और यह सब कुछ हुआ 1988 में। जी हाँ, राजीव गांधी के शासनकाल में ही EVM को पुख्ता तौर पर मंजूरी मिली और EVM चुनावी प्रक्रिया का एक ऑफिशियल हिस्सा बना। इसके बाद EVM का छिटपुट इस्तेमाल शुरू हो गया, लेकिन EVM का पहला जो सबसे बड़ा इस्तेमाल हुआ वो 1999 के चुनावों में हुआ। इसके बाद जो कुछ हुआ वो काफी दिलचस्प है। सबसे पहली बार, अ, देश में जो लोकसभा चुनाव हुआ जिसमें ई-, जिसमें EVM का बहुत बड़ी मात्रा में इस्तेमाल किया गया, करीब एक करोड़ पिछहत्तर लाख EVM मशीनें पूरे देश भर में लगाई गईं चुनावों के लिए, वो था 2004 का लोकसभा चुनाव। और उस वक्त, अ, शासन चल रहा था अटल बिहारी वाजपेयी का, यानी कि अटल बिहारी वाजपेयी केंद्र में सत्ता के सर्वोच्च शिखर पे बैठे थे और उनके, अ, जब उनकी जब सरकार चल रही थी तब इस बात को लागू किया गया कि देश के लोकसभा चुनाव में हर बूथ पर EVM मशीन से वोटिंग होगी। लेकिन जो नतीजा आया वो बेहद उल्टा, बेहद हैरान कर देने वाला था। 2004 का ही वो चुनाव था जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार केंद्र से चली गई और उसके बाद मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने। यानी कि, अ, EVM को लाने की कोशिश की कांग्रेस ने, EVM के लिए पिचिंग की कांग्रेस ने, EVM के, EVM के साथ खड़ी रही कांग्रेस और EVM को, अ, पूरे तरीके से, अ, इस्तेमाल में जब लाया गया तो अटल बिहारी वाजपेयी थे उस समय सत्ता में, लेकिन खुद वो सत्ता से चले गए। उसके बाद जि-, जितनी बार भी चुनाव हुए कांग्रेस सत्ता में आती रही, मनमोहन सिंह, अ, दूसरी बार भी प्रधानमंत्री बने, उस समय भी EVM का इस्तेमाल किया गया। लेकिन अब अचानक से 2018 में कांग्रेस पार्टी को, जिसने EVM के लिए इतनी पैरोकारी की थी, उसको अब डर लगने लगा है EVM से। और साफ तौर पर कहा गया है कि EVM जो है, EVM से होने वाली चुनावी प्रक्रिया बहुत पारदर्शी नहीं है। ऐसा कांग्रेस ने कहा नहीं है, लेकिन ये उनके डर से, जो उन्होंने डर जाहिर किया है, जो उन्होंने आशंका जाहिर की है, उससे कई मर्तबा ये बातें सामने आती रही हैं। सवाल यह है कि क्या वाकई EVM से होने वाली चुनाव प्रक्रिया पारदर्शी नहीं है? क्या वाकई EVM में धांधलेबाजी का जो एक रास्ता है वो कहीं नहीं कहीं खुला रहता है? क्या तकनीक के जानकार EVM को हैक करके चुनावी नतीजों को उलट-पुलट कर सकते हैं? एक बहुत बड़ा सवाल है जिस पर अब कांग्रेस की इस मांग ने एक और बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा दिया है। हालांकि EVM को लेकर कई दिलचस्प बातें और भी हैं। EVM का इस्तेमाल भले ही भारत में थोड़ा देर से शुरू हुआ, बयासी में पहली बार इस्तेमाल हुआ और 2004 में पूर्णकालिक इस्तेमाल हुआ, लेकिन काफ़ी दुनिया के और भी दूसरे देशों में EVM का इस्तेमाल काफ़ी पहले से होता आ रहा है। लेकिन एक दिलचस्प तथ्य यह है कि नीदरलैंड, यूनाइटेड किंगडम, काफ़ी ऐसे मुल्क हैं जिन्होंने EVM का इस्तेमाल शुरू किया और बाद में उन्होंने जनता की आशंकाओं को देखते हुए EVM का इस्तेमाल खुद ही बंद कर दिया। इस वक्त अगर नीदरलैंड या यूनाइटेड किंगडम में चुनाव होते हैं तो वहाँ पर वही जो पुराना तरीका है ballot paper पे ठप्पा लगाने का, उस तरीके से वहाँ पे मतदान होता है और वो बैक टू रूट्स हो गए हैं इलेक्शन को लेकर के। इसके अलावा एक और भी इंटरेस्टिंग बात यह है कि 2004 में जब चुनाव में वाजपेयी जी की सरकार चली गई थी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से मतदान के बाद, तो बीजेपी के कुछ नेताओं ने उस समय EVM पे सवाल खड़ा किए थे। यानी कि EVM पे सवाल खड़ा करने का सिलसिला नया नहीं है। आज कांग्रेस को डर लग रहा है, कभी बीजेपी को डर लग रहा था। अब ये तो तकनीक का एक बहुत बड़ा प्रश्न है, बहुत बड़ा यक्ष प्रश्न है कि क्या वाकई EVM को हैक किया जा सकता है, क्या वाकई EVM को मैनिपुलेट किया जा सकता है, क्या कांग्रेस का डर जायज है? आप भी नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय खुल के बताएं कि क्या वाकई अब एक ऐसा वक्त आ गया है जब EVM के इस्तेमाल पर पुनर्विचार की जरूरत है और एक बार फिर से इस चीज को देखने की जरूरत है कि कहीं EVM के इस्तेमाल से जनता में विश्वास की भावना तो नहीं जा रही। जो भी आपके दिल में हो आप प्लीज नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए, अपनी राय को हमारे साथ शेयर कीजिए। और अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए ताकि आगे से आपको हमारे वीडियोज़ की सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे।